तो स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में जिसका नाम है Dr. Tech Vlogger। तो हम हेल्थ एंड मेडिकल सेक्टर में पिछले वीडियो में हम बात किए थे मसल पार्ट थर्टीन के बारे में। अगर आप लोग नहीं देखे हो तो आई बटन में क्लिक करिए और जाके देख लीजिए। तो <clears throat> शुरू करते हैं हम आंखों से। तो आंखों में रहने वाला बहुत सारे स्केलेटल मसल होते हैं। तो इनमें दो ग्रुप आता है, एक आता है रेक्टस ग्रुप, एक होता है ऑब्लिक ग्रुप। तो पहले हम बात करते हैं रेक्टस ग्रुप में। और रेक्टस ग्रुप के बारे में बात करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं, क्योंकि अगर आपने मेरा स्कल वाला वीडियो नहीं देखा है तो मेरा प्लेलिस्ट में क्लिक करके मेरा स्कल वाला पुराना वीडियो देख लीजिए, क्योंकि आँख जो है ये इसके ऊपर नीचे साइड फाइड मतलब ऊपर नीचे मीडियल लेटरल जो भी जितने सारे बोन होते हैं, क्या कैसे कैसे फॉर्मेशन होता है ऑर्बिट, <clears throat> ये जो हमारे आँखों का ऑर्बिट है मतलब घर होता है आँखों को रहने वाला। आँख क्या है, एक गोल फुटबॉल जैसा ऑर्गन है जहाँ से हम देख पाते हैं बाहर का नजरिया। अब इसको रहने के लिए एक घर चाहिए जिसका बोन होते हैं, ये बोन ऊपर नीचे फ्रंटल बोन, नीचे मैक्सिला, साइड में जाइगोमेटिक, पीछे से थोड़ा आता है टेम्पोरल, नाक में से आपका नेजलिस, अंदर में आता है आपका भोमार, उसके अंदर में आता है स्फेनॉइड बोन। एनीवे बहुत कुछ होता है। तो इसका बाउंड्री जो होता है ये हम डिटेल्स में बात करेंगे ऑप्थेल्मोलॉजी चैप्टर में। अब आपको सिर्फ शॉर्टकट बता रहा हूँ जब आपको अभी तक first year MBBS anatomy को जानने के लिए जितना ज़रूरत है, ठीक है। तो <clears throat> ये जो आंखों का अंदर होता है एकदम डीप पार्ट में, ठीक है, एकदम अंदर में रहता है एक फाइब्रस स्ट्रक्चर गोल गोल जैसा, एक कॉमन फाइब्रस स्ट्रक्चर होता है जहाँ से जितने सारे रेक्टस मसल है इसका ओरिजिन होता है, ठीक है। तो इस कॉमन जो गोल गोल एक स्ट्रक्चर होता है फाइब्रस शीथ, इसको हम कहते हैं एन्यूलस ऑफ जिन, ठीक है, एन्यूलस ऑफ जिन। अब एन्यूलस ऑफ जिन क्या होता है, जिन नाम का एक डॉक्टर था तो बहुत बहुत सदियों साल पहले इस स्ट्रक्चर को आविष्कार किया था। एनीवे वो सब बात कहानी अलग चैप्टर में बात करेंगे। तो एन्यूलस ऑफ जिन से जितने सारे रेक्टस ग्रुप मसल है सब कुछ ओरिजिन होता है, और उसी रेक्टस ग्रुप में सबसे पहला मसल आता है आपका सुपीरियर रेक्टस, ठीक है। जैसे मैं मान लीजिए ये है हमारा आँख, ठीक है, थोड़ा पास में आ जाता हूँ, ये है मेरा आँख, ठीक है, और ये है आपका बोनी एरिया, ठीक है। मान लो ये आपका ऊपर से फ्रंटल बोन, इधर से आपका टेम्पोरल और जाइगोमेटिक बोन, अंदर से आपका नेजलिस, भोमर, स्फेनॉइड बोन, ठीक है, और नीचे से आपका मैक्सिला, ठीक है। तो इसके बीच में रहते हैं आपका आँख, ठीक है, ऐसे एकदम बीच में। तो इधर से बोनी एरिया और बीच में से ये आँख एक ऑर्गन। तो ये जो हड्डी वाला पार्ट है और ये हड्डी में और नीचे में आँख, ये दोनों के बीच में जो एक गैप होता है स्पेस, ठीक है, जो गैप होता है इसमें आके लगता है आपका जितने सारे मसल्स है, ठीक है। सुपीरियर रेक्टस ऊपर से लगेगा, फिर आता है इंफीरियर रेक्टस, ये नीचे से लगेगा, फिर आता है मीडियल रेक्टस। मान लीजिए ये मेरा दाएं साइड का आँख है, ठीक है, ये मेरा राइट साइड का आँख है, तो मेरा जो ये सेंट्रल एक्सिस है इसका सामने हो गया ये मीडियल पार्ट, तो इधर में रहेगा आपका मीडियल रेक्टस, और सेंट्रल एक्सिस से दूर हो गया है आपका लेटरल पार्ट, तो ये वाला एरिया लेटरल पार्ट, इधर में लगेगा आपका लेटरल रेक्टस, ठीक है।
इस साइड में भी सेम सेंट्रल एक्सिस के पास है तो ये वाला पार्ट मीडियल है, तो इधर में लगेगा आपका मीडियल रेक्टस, और ये वाला पार्ट लेटरल है सेंट्रल एक्सिस से दूर, तो लेफ्ट साइड में इधर में रहेगा लेटरल रेक्टस, ठीक है। तो इतना तो बेसिक आपको समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं सुपीरियर रेक्टस मसल का ओरिजिन कहाँ से होता है। मैंने जो अभी भी बताया है कि एन्युलस ऑफ जिन, ठीक है, एन्युलस ऑफ जिन से आपका सुपीरियर रेक्टस मसल का ओरिजिन होता है। और इंजर्शन कहाँ पर होता है, देखिए ये जो आँख है, जितने सारे जानवर है, इंसान है, सबका हम आंखों का सामने एरिया देखते हैं, ठीक है। अंदर में जो बहुत बड़ा एरिया छुपा हुआ है उसको हम देख नहीं पाते, ठीक है, क्योंकि हमारे ये आंखों का पत्ता है, आईलिड्स है, फिर बोनी स्ट्रक्चर है, इसलिए हम देख नहीं पाते। जब इसको खोल के पूरा निकाल दोगे तब आपको दिखेगा, ठीक है। तो क्या होता है, ये जो सामने वाला एरिया है इसका, इसमें एक कॉर्निया आता है, ठीक है। कॉर्निया एक पतला ट्रांसपेरेंट होता है, एकदम क्लियर, क्रिस्टल क्लियर होता है, जो आंखों का सामने वाला एरिया को प्रोटेक्शन देता है, ठीक है, कवर कर करता है। इसका बहुत सारा काम होता है जो हम ऑप्थेल्मोलॉजी में बात करेंगे डिटेल्स में। तो <clears throat> ये कॉर्निया और पीछे वाला जो सफ़ेद एरिया रहता है, मतलब आंखों का जो मेन आईबॉल है, इस एरिया को हम कहते हैं स्क्लेरा। तो स्क्लेरा और कॉर्निया ये दोनों का जो जंक्शनल पॉइंट है इसको हम कहते हैं कॉर्नियल लिम्बस, ठीक है। ये पूरा ऐसे गोल गोल रहते हैं, ठीक है। <clears throat> मान लो ये मेरा आईबॉल है, इधर में आपका कॉर्निया का प्रोटेक्शन लेयर है, तो इधर से ऐसे गोल करके सराउंड करके रहेगा आपका कॉर्नियल लिम्बस, क्योंकि कॉर्निया के बाद ही शुरू होता है स्क्लेरा, ठीक है। स्क्लेरा, कॉर्निया, कॉर्नियल लिम्बस, इन सब के बारे में मैं डिटेल्स में बात करूंगा ऑप्थेल्मोलॉजी चैप्टर में, इधर में नहीं। मान लो ये आँख है, आंखों का सामने वाला एरिया ये है कॉर्निया, ठीक है। ये एरिया को हम कहते हैं कॉर्नियल लिम्बस, ठीक है। ये कॉर्नियल लिम्बस है और पीछे वाला एरिया स्क्लेरा है, ठीक है, इतना तो मान लिए। तो ये जो गोल पूरा एरिया कवर कर रखा है कॉर्नियल लिम्बस, जब सुपीरियर मसल इस तरह से आता है ऊपर से, तो ऊपर से क्या होता है, ये कॉर्नियल लिम्बस में डायरेक्ट नहीं लगता है, ठीक है। कॉर्नियल लिम्बस का 7.5 मिलीमीटर में इतना सा गैप, ठीक है, 7.5 मिलीमीटर थोड़ा गैप में लग जाता है, इंजर्शन हो जाता है, ठीक है। ओरिजिन इंजर्शन ऐसा हो गया। अब इसका फंक्शन क्या होता है, अब सुपीरियर रेक्टस मतलब आंखों के ऊपर रहने वाला जो मसल है, ऊपर में रहते रहते क्या करेगा, आईबॉल को ऊपर की तरफ खींचेगा, ठीक है। जैसे मैं अब ऊपर देख रहा हूँ, मेरा अभी तक ऐसा था, अब मैं ऐसा हो गया, ठीक है, ऊपर में देख रहा हूँ, इसका मतलब सुपीरियर रेक्टस मसल काम कर रहा है, ऊपर में मेरा आईबॉल को ऐसे घुमा रहा है, ठीक है, जिसलिए मैं ऊपर के नजरिए देख रहा हूँ। एक ऐसा है। दूसरा आता है आपका एडक्शन। एडक्शन क्या होता है, ये जो मीडियल एक्सिस है इसके करीब लाना, ठीक है, करीब लाना, इसके पास लाना, इसको कहते हैं हम एडक्शन। तो कभी कभार ये एडक्शन भी करता है, ठीक है, और कभी कभार मीडियल रोटेशन करता है, मतलब ऐसे, जैसे मैं ऐसे देख रहा हूँ ऐसे, ठीक है, ऐसे देख रहा हूँ, फिर ऐसे देख रहा हूँ, तो ये मेरा आईबॉल जो इस साइड में घूम रहा है इधर देखने के लिए, ये तो मीडियल एक्सिस है ना, जब एक्सिस के तरफ घूम रहा है तो मीडियल रोटेशन।
ठीक है। जब एक्सिस से दूर जा रहा है मतलब लेटरल रोटेशन, ठीक है। इधर मैं जा रहा हूँ मतलब क्या हो रहा है, मेरा लेफ्ट आई मीडियल साइड आ रहा है, मीडियल रोटेशन, और मेरा राइट I lateral जा रहा है, लेटरल रोटेशन, ठीक है। ऐसा आपको समझाऊंगा डिटेल्स में, और ज़्यादा डिटेल्स में ऑप्थेल्मोलॉजी चैप्टर में, बस आप जान के रखो बस, ठीक है। और फिर आते हैं आपका इंफीरियर रेक्टस मसल। जैसे सुपीरियर रेक्टस क्या होता है, आई बॉल के ऊपर रहते हैं, वैसे ही इंफीरियर रेक्टस आई बॉल के नीचे में रहते हैं। मतलब एन्यूलस ऑफ जीन इधर से ओरिजिन हुआ और आते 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 क्या होता है, आंखों का जो नीचे वाला कॉर्नियल लिम्बस होता है इधर में, इधर का 6.5 मिलीमीटर, ठीक है, सी तो सा 6.5 मिलीमीटर नीच, थोड़ा नीचे में जाके ख़त्म हो जाता है। मान लो फिर से दिखाता हूँ, ये मेरा आंखों का सामने वाला एरिया है और ये है आपका कॉर्नियल लिम्बस, ठीक है, ये वाला एरिया। तो ये वाला एरिया जो नीचे में इधर ख़त्म हो रहा है, ठीक है, ऐसे में ख़त्म हो रहा है, तो ये वाला जंक्शन का सेवन सिक्स पॉइंट फाइव मिलीमीटर, ठीक है, सिक्स पॉइंट फाइव मिलीमीटर ये थोड़ा सा नीचे जाके सिक्स पॉइंट फाइव थोड़ा नीचे जाके ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ऐसा होता है इंसर्शन ओरिजिन। इसका काम क्या होता है, जैसे मैं ऊपर में देख रहा था तो मेरा नज़रिया ऊपर से नीचे में ला रहा है, ठीक है। मेरा सर को फिक्स करते हुए, मेरा अगर सर ऐसा फिक्स है तो मैं ऊपर देख रहा था तो ऊपर से ऐसे नीचे ला लिया, ठीक है। इंफीरियर रेक्टस आई बॉल को नीचे की तरफ खींचता है, जो मैं ऐसे नीचे का नज़रिया देख पाता हूँ, ठीक है, ऐसा है। और कभी कभार एडक्शन, ये भी सेम करता है सुपीरियर रेक्टस मसल जैसा, हमारे आंखों को करीब लाने में कदम, <clears throat> हमारे आंखों को सेंट्रल एक्सिस की तरफ लाने में मदद करता है, एडक्शन करता है, ठीक है। और आते हैं आपका medial, medial rectus. Common annulus Zinn से ओरिजिन होता है, मतलब एन्यूलस ऑफ जिन से ही ओरिजिन होता है और ख़त्म होता है आपका ये जो आँख होता है, आंखों का मीडियली, मीडियली जो कॉर्नियल लिम्बस है इसका थोड़ा 5.5 मिलीमीटर पीछे, ठीक है, 5.5 मिलीमीटर ये छोटा सा गैप पीछे में ख़त्म हो जाता है, ठीक। इसका उल्टा लेटरल रेक्टस, ये क्या होता है, ये भी आपका मतलब एन्यूलस ऑफ जिन से ओरिजिन होते होते सामने आके कॉर्नियल लिम्बस जो है इसका 7 मिलीमीटर पीछे जाके, 7 मिलीमीटर पीछे जाके खत्म हो जाता है। तो अब हम बात करते हैं ऑब्लिक ग्रुप ऑफ मसल के बारे में। जैसे मैंने पहले ही बताया था, दो कैटेगरी मसल होता है, एक होता है रेक्टस ग्रुप ऑफ मसल, दूसरा होता है oblique group of muscle. Oblique में क्या आता है आपका सुपीरियर ऑब्लिक, इंफीरियर ऑब्लिक। क्या होता है superior oblique muscle? Superior oblique क्या होता है आपका जो एनुलस ऑफ जिन है इधर से ओरिजिन हो रहा है और एक पार्ट आपका ऑप्टिक कैनल से भी ओरिजिन होता है। ऑप्टिक कैनल क्या है ये हम बात करेंगे ऑप्थेल्मोलॉजी चैप्टर में, ठीक है। तो एनुलस ऑफ जिन और ऑप्टिक कैनल, इधर जो ये दो जगह से ओरिजिन होता है और ओरिजिन होने के बाद क्या होता है, ये जो आई बॉल है, मान लीजिए ये मेरा आई बॉल है, इसका जो पीछे ये है सामने वाला एरिया, ठीक है, ये है पीछे वाला एरिया, पोस्टीरियर क्वाड्रेंट, ठीक है, पीछे में जाके खत्म हो जाता है। इस मसल का काम क्या होता है? इस मसल का काम होता है आपका इंटॉर्शन, मतलब आंखों को अंदर की तरफ रोल करना, मतलब घुमा देना। जैसे मैं क्या होता है, मतलब मैं इस साइड में देख रहा हूँ, अब मेरे को ऊपर देखना है, ठीक है, मैं डायरेक्टली ऐसे करके ऐसे नहीं देखूंगा, ठीक है। मान लो अगर मुझे किसी ने बोला है कि बाएं तरफ देखो, तो मैंने बाएं तरफ देखा, सर को फिक्स करके, सर घुमा के नहीं, ठीक है, सर को पूरा फिक्स करके मैं इस साइड में देख रहा हूँ, देखा। अब बोला है ऊपर देखो, तो मैं क्या करूँगा, मेरा आई बॉल ऐसे करके ऐसे ऊपर जाएगा, ठीक है। मैं इधर से फिर इधर ऐसे करके फिर ऐसे ऐसे नहीं देखता हूँ, शॉर्टकट इधर से डायरेक्ट इधर। ये जो अपवर्ड रोटेशन होता है इसको हम कहते हैं इंटॉर्शन, ठीक है, अपवर्ड रोटेशन, ऊपर की तरफ घूमना, ठीक है, इसको हम कहते हैं ये इंटॉर्शन, ठीक है। इंटॉर्शन समझ गए आप। उसके बाद आता है एबडक्शन। एबडक्शन मतलब सेंट्रल एक्सिस के आंखों को दूर लेके जाना, मतलब लेटरली देखना, ठीक है। अब सुपीरियर ओब्लिक जैसा ही एक और मसल आता है नीचे में, जिसको हम कहते हैं इंफीरियर ओब्लिक। इंफीरियर ओब्लिक क्या होता है, ये जो मैक्सिला बोन का जो ऊपर वाला पार्ट है, मतलब ऑर्बिट, आंखों का जो घर होता है, इसका जो बेस होता है, फ्लोर, फ्लोर कैसे फॉर्म होता है, ये मैक्सिला बोन का ऊपर वाला पार्ट से, ठीक है। इधर से एक, इधर से इंफीरियर ओब्लिक मसल का एक पार्ट ओरिजिन होता है। दूसरा पार्ट क्या होता है, ये जो लेक्रिमल ग्रुप है, ठीक है, लेक्रिमल ग्रुप, इधर में एक होता है लेक्रिमल बोन जैसा, इसका एक लेक्रिमल ग्रुप रहता है, इधर से अंदर पीछे से, पीछे से एक पार्ट ओरिजिन होता है। तो दोनों जगह से ओरिजिन होने के बाद ये पोस्टीरियर क्वाड्रेंट, मतलब ये जो आंखों का पोस्टीरियर जगह है, पोस्टीरियर क्वाड्रेंट में पीछे वाला एरिया में लग जाता है, इंजेक्शन हो जाता है। इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है आपका एक्सटॉर्शन, मतलब मान लीजिए किसी ने बोला मेरे को मीडियल से <clears throat> अगर मैं इस तरफ देख रहा हूँ तो ये जो मेरा राइट I है, मतलब डाई आंखों का, डाई साइड का आँख है, डाई साइड का आँख क्या हो रहा है, ये इधर में देख रहे हैं। अगर मैं आपको बोलूँ अब नीचे में देखो क्या होता है, मैं शॉर्टकट तरीका अपनाऊंगा, इधर करके ऐसे देखूंगा, ठीक है, इधर से डायरेक्ट ऐसे, मैं इधर से फिर ऐसे नहीं, फिर ऐसे नहीं करता हूँ, ठीक है, डायरेक्ट शॉर्टकट, इधर देख रहा हूँ फिर नीचे। तो ये जो डाउनवर्ड रोटेशन होता है, ठीक है, नीचे की तरफ जो घूमना होता है डाउनवर्ड रोटेशन, इसको हम कहते हैं एक्सटॉर्शन, ठीक है। ऊपर की तरफ घूमना इंटॉर्शन, नीचे की तरफ घूमना एक्सटॉर्शन, ठीक है। तो ये एक्सटॉर्शन काम करता है आपका ये इंफीरियर ओब्लिक। और क्या करता है, ये आपको भी एबडक्शन में मदद करता है, मतलब सेंट्रल एक्सिस से दूर लेके जाता है आपका आईबॉल को। अब अगर आपके दिमाग में ये सवाल उठ रहा है कि अगर मैं राइट साइड में देख रहा हूँ, मतलब दाएं दिशा में, तो दाएं दिशा में देखने के लिए मेरे इस साइड का मतलब लेफ्ट आई का कौन सा कौन सा मसल काम कर रहा है, राइट I का कौन सा कौन सा मसल कैसे किस दिशा में काम कर रहा है, ये सब कुछ मैं डिटेल्स में बात करूंगा ऑप्थेल्मोलॉजी चैप्टर में, ठीक है, इधर में नहीं। तो आंखों में रहने वाला जितने सारे मसल है सब कुछ कवर कर चुका हूँ। तो अब हम बात करेंगे कानों के अंदर में रहने वाला स्केलेटल मसल जो आता है आपका टेंसर टिम्पनी और दूसरा है आपका स्टेपिडियस। पहले बात करते हैं स्टेपिडियस की। अब एक चीज़ आपको जानना पड़ेगा, ये जो हमारा कान है, कान ईयर, इसका दो तीन पार्ट होता है, ठीक है। एक होता है बाहर वाला हिस्सा, आउटर ईयर या एक्सटर्नल ईयर, दूसरा होता है आपका बीच वाला मतलब मिडिल में रहने वाला मिडिल ईयर, और तीसरा होता है अंदर में रहने वाला इनर ईयर, ठीक है, या इंटरनल ईयर। अब मिडिल ईयर में क्या होता है, एक बोनी प्रोमिनेंस होता है, एक गिट्ठा जैसा, ठीक है, हड्डी का मिडिल ईयर में जो हड्डी होते हैं, एक हड्डी का एक गिट्ठा जैसा होता है, ऐसे प्रोमिनेंस। ये जो प्रोमिनेंस का टिप होता है, इस टिप से ओरिजिन होता है आपका स्टेपिडियस मसल, ठीक है। तो इस टिप से ओरिजिन होता है आपका स्टेपिडियस मसल। और इंसर्शन कहाँ पर होता है, हमारे शरीर का सबसे छोटा वाला हड्डी जिसका नाम है स्टेपिस, स्टेपिस की गर्दन में, मतलब नेक ऑफ स्टेपिस में जाके इस मसल का इंसर्शन हो जाता है। तो इसी के साथ साथ ये मसल हमारे शरीर का सबसे छोटा वाला मसल बन जाता है। स्टेपिडियस मसल क्या करता है, ये जो हमारा साउंड हो रहा है, साउंड को, साउंड का जो एम्पलीट्यूड होता है, मतलब इसका जो लेवल होता है एम्पलीट्यूड, इसको कंट्रोल करता है। अगर कहीं पे अगर बहुत तेज़ आवाज़ हो रही है, मतलब घर में माइक बज रहा है, कहीं में ढोल बज रहा है, किसी प्रोग्राम हो रहा है, ओकेजन हो रहा है, डीजे में आप कोई क्लब में घुसते हो इसमें डीजे म्यूजिक बज रहा है, कोई नाच गान पार्टी शार्टी हो रही है बहुत हाई साउंड में, तो ये हाई साउंड का जो एम्पलीट्यूड होता है, इस एम्पलीट्यूड को कंट्रोल करता है आपका, इस एम्पलीट्यूड को कंट्रोल करता है आपका ये स्टेपिडियस मसल, ठीक है। अगर कहीं पे लो आवाज़ हो रहा है, मतलब बहुत ही स्लो आवाज़, आप स्लो मोशन में आवाज़ सुन रहे हैं, बहुत दूर में कोई माइक चल रहा है, बहुत दूर में कोई प्लेन का आवाज़ हो रहा है या ट्रेन का आवाज़ हो रहा है, उसका भी आवाज़ आपको सुनाई देता है, ठीक है, पर उसका एम्पलीट्यूड बहुत कम होता है। इस एम्पलीट्यूड एम्पलीट्यूड को कंट्रोल करता है आपका ये स्टेपिडियस मसल। उसी के साथ साथ आते हैं आपका tensor tympani muscle. Tensor tympani muscle क्या होता है, ये जो यूस्टेचियन ट्यूब है, यूस्टेचियन ट्यूब बोले तो आपका फेरिंगोटिम्पेनिक ट्यूब, पीटी ट्यूब कैसे बताए, ये जो हमारा कान है, कान का अंदर वाला हिस्सा, इनर ईयर, इंटरनल ईयर, इधर से एक ट्यूब नाली जैसा आता है आपका गले तक, फेरिंग्स तक, ठीक है। गले का जो पीछे वाला पार्ट है, आ करके जब देखोगे इसका जो पीछे वाला पार्ट है एकदम पीछे, तो गले का एकदम पीछे वाला पार्ट में ये नाली ओपन होता है।
तो <clears throat> ये जो फेरिंगो टिम्पेनिक, ठीक है, फेरिंग से लेके टिम्पेनिक, मतलब हमारा जो कान का पर्दा है, कान के पर्दे को हम कहते हैं टिम्पेनिक मेम्ब्रेन। तो इधर से उधर का जो कनेक्शन होता है इसको हम कहते हैं यूस्टेशियन ट्यूब। इसी ट्यूब से ओरिजिन होता है आपका टेंसर टिम्पेनी मसल। खत्म कहाँ पर होता है? अब स्टेपिस जो हड्डी है हमारे कान के अंदर, इसी के साथ साथ एक और हड्डी होता है मेलियस। ये मेलियस हड्डी का जो हैंडल होता है, ये मेलियस हड्डी का हैंडल, मेलियस बोन का हैंडल में जाके खत्म इंसर्शन होता है आपका ये टेंसर टिम्पेनी मसल का टेंडन। टेंसर टिम्पेनी मसल करता क्या है, ये जो हमारा कानों का पर्दा है इसको, इसका जो टेंशन है, टेंशन को कंट्रोल करता है। अब अचानक कुछ ज़बरदस्त आवाज़ हो रहा है तो उस खतरनाक आवाज़ से क्या होता है, हमारा जो कान का पर्दा है ये बर्स्ट होने का या फट जाने का चांस होता है। तो इसका वाइब्रेशन अगर कम करने के लिए क्या होता है, ये मसल थोड़ा लूज हो जाता है, रिलैक्स करता है, ठीक है। लूज होने में क्या होता है, इसका वाइब्रेशन थोड़ा कम हो जाता है। अब इसका वाइब्रेशन आपको प्रैक्टिकली कैसे समझाऊं, जैसे जैसे तबला, ठीक है, तबला अगर आप देखे हो या कोई आपके इलाके में कोई तबला बजाता है तो उनको जाके एक बार पूछे, या उनका जो तबला है उसका सेटिंग जाके एक बार देखिए। इसके साइड साइड में जो काठ का टुकड़ा होता है और इसका जो ऊपर वाला जो पर्दा है, मतलब मेम्ब्रेन, इस मेम्ब्रेन या <clears throat> पर्दे को क्या होता है, वो लोग इस काठ के टुकड़े को ऊपर उठा के थोड़ा लूज करते हैं, नीचे नमा के थोड़ा टाइट करता है, क्योंकि पर्दा जब मतलब तबला का जो ऊपर वाला हिस्सा है, पर्दा जो कहते हैं मेम्ब्रेन, अगर ये मेम्ब्रेन थोड़ा लूज होता है तो इसको अगर ऐसे ऐसे करोगे तो डब डब ऐसा आवाज़ होगा, अगर इसको बहुत ज़्यादा टाइट करोगे तो टंग टंग ऐसा आवाज़ होगा, ठीक है। तो इसका डिपेंड करता है कितना वाइब्रेशन हो रहा है, जितना ज़्यादा वाइब्रेशन होगा आवाज़ उतना ज़्यादा तेज़ होगा, लो पर्दा ढीला रहेगा तो आवाज़ कम हो जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा आवाज़ करने के लिए पर्दे को टाइट करना ज़रूरी होता है। अब ज़्यादा आवाज़ कहाँ से ज़रूरी होगा, मान लीजिए हमारे कान में कोई आके व्हिस्परिंग मतलब धीरे धीरे बात कर रहा है, तो उसको ध्यान से सुनने के लिए टेंसर टिम्पेनी मसल कान के पर्दे को पूरा टाइट कर देता है, जैसे वाइब्रेशन ऑप्टिमम हो, जितना ज़्यादा वाइब्रेशन होगा उतना क्लियरली हम सुन पाएंगे, ठीक है। और अगर कुछ अचानक बम ब्लास्ट हो रहा है या कोई चीज़ चिल्ला रहा है या ढेंग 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 आवाज़ कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो अचानक जो इतना हाई नॉइज़ लेवल का जो आवाज़ हो रहा है उसको कम करने के लिए टेंसर टिम्पेनी मसल रिलैक्स हो जाए, लूज कर देता है, टिम्पेनी मेम्ब्रेन को हल्का कर देते हैं, ठीक है। इसका वाइब्रेशन बहुत कम होता है, हमको सुनने में ज़्यादा तकलीफ नहीं होता है। तो कान का ख़त्म होने के बाद हम बढ़ते हैं मुंह के अंदर। आ मुंह के अंदर में क्या आता है आपका टांग, जीभ। तो जीभ या टांग, ये अब जो भी बोलते हो आपके लोकल लैंग्वेज में, तो ये एक कॉम्प्लेक्स मस्कुलर ऑर्गन है, मतलब ये एक इतन, इस टांग में जीभ में इतना सारा मसल है कि ये खुद ही एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। तो बहुत सारे मसल मिलके, बहुत सारे मांसपेशी मिलके ये जीभ बनता है। पहले आते हैं आपका जीनियोग्लोसस। जीनियोग्लोसस क्या होता है? ये जो हमारा मेंडिबल है, ये मेंडिबल, मेंडिबल के अंदर में एक मेंटल स्पाइन होता है, ठीक है। मेंटम नाम का एक जगह रहता है, आप मेंडिबल पुराना वीडियो देख सकते हो, बात कर चुका हूँ। तो ये मेंटल स्पाइन से और मेंटल स्पाइन का जो ऊपर वाला हिस्सा है, मेंटल स्पाइन का मतलब ये कांटा वाला हिस्सा है, तो इसका ऊपर वाला जगह से आपका ओरिजिन होता है जीनियोग्लोसस मसल, ठीक है। ये मसल कहाँ पर ख़त्म होता है, इंसर्शन होता है, ये जो जीभ है, जीभ का नीचे वाला एरिया में, dorsum surface of the tongue. इस मसल का काम क्या होता है? ये मसल करता है आपका प्रोट्रूशन। प्रोट्रूशन मतलब ए, सामने की तरफ लाना, मतलब जीभ को बाहर करना, प्रोट्रूशन, ठीक है। और क्या करता है? और करता है डिप्रेशन, मतलब किसी भी बात करने के टाइम या कुछ खाने के टाइम अगर हमारा जीभ, ये जो ऊपर वाला जो हड्डी है, सॉफ्ट पैलेट या हार्ड पैलेट, पैलेट जो एरिया होता है, जो मैक्सिला का नीचे वाला एरिया है, इसको हम कहते हैं पैलेट। तो अगर किसी कारण में मेरा जीभ उधर में टच कर रहा है तो उसको नीचे की तरफ खींच के लाएगा, मतलब डिप्रेशन करेगा। अगर मेरा जीभ ऊपर है तो इसको नीचे में लाएगा, ऐसा है तो नीचे में लाएगा, ठीक है। उसके बाद आता है आपका हायोग्लोसस मसल। हायोग्लोसस मतलब हायो मतलब हायोइड बोन, बात कर चुका हूँ स्पेशल बोन के चैप्टर में, देख सकते हो आप। हायोइड बोन से ओरिजिन होता है आपका ये हायोग्लोसस मसल और ख़त्म होता है मतलब जीभ में, जीभ के अंदर वाला एरिया में। ग्लोसस ये जो आप बार बार सुन रहे हो, ये जो हमारा टांग है जीभ, इसको हम ग्लोसस बोलते हैं, ठीक है, ग्लोसल स्ट्रक्चर या ग्लोसस। तो <clears throat> ये हायोग्लोसस हायोइड बोन से जीभ तक इसका ओरिजिन इंजेक्शन हो जाता है। क्या करता है ये भी आपका डिप्रेशन करता है, ठीक है, जीभ को नीचे की तरफ लाता है, बस इतना ही और कुछ नहीं। फिर आता है आपका कॉन्ड्रोग्लोसस मसल। कॉन्ड्रो मतलब कार्टिलेज। कार्टिलेज अब कहाँ से आएगा? ये जो हायोइड बोन है, हायोइड बोन का दो पार्ट होता है, एक होता है ग्रेटर कॉर्नू, दूसरा होता है लेसर कॉर्नू। अब ग्रेटर कॉर्नू लेसर कॉर्नू दोनों ही कार्टिलेज पार्ट है, पर ये मसल का ओरिजिन लेसर कॉर्नू से होता है, ठीक है, लेसर कॉर्नू से ओरिजिन होता है और जीभ के पीछे वाले एरिया में जाके जुड़ जाता है, ठीक है। क्या करता है? सेम ही काम करता है, डिप्रेशन करता है। मतलब हायोइड बोन से जो मसल आ रहा था हायोग्लोसस, ये भी डिप्रेशन करता है। अब हायोइड बोन के थोड़ा सा ऊपर इसी का ही तो पार्ट है। अब लेसर कॉर्नू क्या है? हायोइड बोन का ही पार्ट है, तो इधर से जब ओरिजिन हो रहा है तो ये भी डिप्रेशन ही करेगा, और क्या करेगा, सिंपल है।
फिर आता है आपका स्टाइलोग्लोसस। स्टाइलोग्लोसस मतलब ये जो हमारा टेम्पोरल बोन है, लेफ्ट साइड में राइट साइड में, टेम्पोरल बोन के नीचे एक कांटा जैसा प्रोजेक्शन होता है, ठीक है, ऐसे कांटा जैसा प्रोजेक्शन होता है अंदर में, अंदर की तरफ, एकदम अंदर की तरफ, इसको हम कहते हैं स्टाइलॉइड प्रोसेस। तो स्टाइलॉइड प्रोसेस से जो मसल ओरिजिन होता है इसको हम कहते हैं स्टाइलो, और जीभ में जाके खत्म होता है ग्लॉसस, स्टाइलोग्लॉसस मसल, ठीक है। अब ये क्या करता है, ये जीभ का जो सामने वाला एरिया है, मतलब मान लो ये मेरा जीभ है और अगर मैं इसको बीच में से भाग कर दिया, डिवाइड कर दिया, तो ये वाला पार्ट एंटीरियर हो गया और ये वाला पार्ट पोस्टीरियर हो गया, ठीक है। तो एंटीरियर पार्ट में जाके ख़त्म होता है आपका स्टाइलोग्लोसस मसल। क्या करता है, एंटीरियर पार्ट को ऊपर की तरफ उठाते हैं वैसे। ए। फिर आते हैं आपका पैलेटोग्लोसस। पैलेटोग्लोसस क्या करता है, ये आपका पैलेट का जो एपोन्यूरोसिस होता है, बाद में बात करेंगे स्पेशल टॉपिक में। तो पैलेट मैक्सिला बोन का नीचे वाला एरिया, ठीक है, तो इसी को हम कहते हैं पैलेट। अब पीछे वाला एरिया आता है आपका सॉफ्ट पैलेट। तो सॉफ्ट पैलेट का जो साइड है, साइड से ओरिजिन होता है और ख़त्म होता है आपका जीभ के पीछे वाले एरिया में, ठीक है। सामने वाले एरिया में तो हो गया आपका स्टाइलोग्लोसस, पीछे वाला एरिया में ख़त्म होता है, इंजेक्शन होता है पैलेटोग्लोसस। क्या करता है, पीछे वाला जो टांग का एरिया है, जीभ का एरिया, इसको ऊपर की तरफ उठाते हैं, मतलब ऐसे जैसे आप कुछ स्वालो कर रहे हो, आपका मुंह में जब लाला जम जाता है या मतलब सलाइवा जम जाता है, जब इस सलाइवा को स्वालो करते हो तो इस क्रम में क्या होता है, ये जीभ जाके ऊपर का जो सांस लेने का जगह होता है इसको क्लोज कर देता है। जब आप कुछ खाना खाते हो, पानी पीते हो, इस टाइम में क्या होता है, सांस लेने का जो रास्ता होता है, नाक से जब सांस जाता है, इस सांस लेने का <clears throat> नाक से जब सांस जाता है, सांस आने जाने का रास्ता को बंद कर देता है। तो इंट्रिंसिक ग्रुप में सबसे पहले आता है आपका सुपीरियर लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है। क्या होता है लॉन्गिट्यूडनल मतलब लंबा लंबी, मतलब खरा, एकदम खरा है, ठीक है। तो ये जो जीभ का जो मीडियन फाइब्रस सेप्टम है, मतलब अगर मैं जीभ को ऐसे करता हूँ तो आपको दिखेगा कि बीच में से एक हल्का दाग जैसा होता है, ठीक है। इस दाग को हम कहते हैं मीडियन, एकदम बीच में है मीडियन फाइब्रस सेप्टम। अब बाहर में दिखने वाला ऐसा, अंदर में क्या होता है, एक सेप्टम जैसा होता है जो जीभ को हमारा राइट साइड और लेफ्ट साइड दोनों हिस्से में बांट कर दिया है, ठीक है। दोनों हिस्से को एक साथ जुड़ के रखा है ये मीडियन फाइब्रस सेप्टम। इसी सेप्टम से ओरिजिन होता है आपका सुपीरियर लॉन्गिट्यूडनल। और ये जीभ का जो एकदम किनारा है, मान लो ये मेरा जीभ है, ये मेरा जीभ है, और यही इसी जीभ का ये वाला पार्ट एक एज है, ये वाला पार्ट एक एज है, किनारा है। तो इधर से ओरिजिन होके लंबा लंबी ऐसे जगह, मतलब <clears throat> ऐसे ओरिजिन होता है और ऐसे जगह ख़त्म हो जाता है, ठीक है। इधर से ऐसे डाई साइड का बाई साइड का ऐसे ख़त्म होता है। मीडियन सेप्टम से ओरिजिन हुआ, ऐसे जगह ख़त्म होता है। अब इस मसल का काम क्या होता है, शॉर्ट करना, ठीक है।
आस पड़ोस का एरिया को ऐसे खींच के लाना, मतलब अगर मेरा जीभ ऐसा है तो अगर मैं चाहूँगा तो ए है अ ऐसा कर देना, ठीक है। मेरा जीभ ऐसा था, फैला हुआ था, मैंने ऐसा कर दिया। मेरा जीभ ऐसा फैला हुआ था तो मैंने ऐसा कर दिया, ठीक है। इसी के साथ साथ एक और मसल आता है ट्रांसवर्सस। ये मसल क्या होता है, ये भी आपका मीडियन फाइब्रस सेप्टम से ओरिजिन होता है, बीच में से ओरिजिन होता है और किनारे में जाके ख़त्म होता है, ठीक है। लेटरल साइड में, एकदम एज में नहीं, एज में तो आपका सुपीरियर लॉन्गिट्यूडनल जगह कर लिया है, अब एज से थोड़ा आगे, हाँ, लेटरल साइड में जगह ख़त्म होता है। इस मसल का काम क्या होता है, नैरो करता है, ठीक है। हमारे जीभ को एकदम से छोटा नहीं करता है, पर ऐसा अगर इतना फैला हुआ था तो इसको इतना, इतना कर देता है, ठीक है, जगह इतना कर देता है। अगर पहले मेरा जीभ ऐसा फैला हुआ था तो सुपीरियर लॉन्गिट्यूडनल मसल इतना कर देता है, ठीक है, एकदम चिकना कर देता है, शॉर्टन कर देता है। अब अगर मेरा जीभ ऐसे नॉर्मल पोजीशन में रहता है तो ये ट्रांसवर्सस मसल ऐसा कर देता है, इतना फैला हुआ था इतना छोटा हो गया, तो इतना ही करता है। और फिर आता है आपका इंफीरियर लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है। इंफीरियर लॉन्गिट्यूडनल क्या होता है, ये जो हमारा गला है, गला का रूट, ठीक है, रूट से ओरिजिन होता है और सामने जाते जाते क्या होता है, जीभ के सामने जाके ख़त्म होता है। मतलब अगर ये रूट से ओरिजिन हो रहा है मेरा टांग, इधर से ओरिजिन होके एकदम से सामने जाके ख़त्म हो गया, ठीक है। ये मसल करता क्या है, रिट्रैक्ट करता है। अगर मेरा जीभ ऐसा है तो इस बाहर से आपको खींच के अंदर लेके जाएगा, बाहर करने वाला प्रोट्रूशन, अंदर में लेके जाने वाला को हम कहते हैं रिट्रैक्शन, ठीक है। तो रिट्रैक्ट करने में मदद करता है ये इंफीरियर लॉन्गिट्यूडनल। साथ में क्या करता है, जीभ को अंदर नीचे की तरफ घुमाता है। मतलब अगर मेरा जीभ ऐसे जाता है, ए, ए, ऐसे जाके ऐसा हो गया, ठीक है, जीभ मेरा बाहर निकल के ऐसा हो गया। या फिर कभी कभी मुंह के अंदर भी होता है, मेरा मुंह के अंदर, मुंह, मेरे मुंह के अंदर अगर जीभ ऐसे में है, अगर मैं चाहूँगा तो जीभ को ऐसे करता हूँ, ठीक है। तो ये जो डाउनवर्ड मूवमेंट है टिप का, ठीक है, जीभ का जो आगे वाला हिस्सा है, टिप का जो डाउनवर्ड मूवमेंट है, ये भी काम करता है आपका इंफीरियर लॉन्गिट्यूडनल मसल, ठीक है। एक और ग्रुप मसल आता है जिसको हम कहते हैं वर्टिकलिस। वर्टिकलिस क्या होता है, डोर्सम ऑफ टंग, मतलब ये जो टंग होता है, टंग का नीचे वाला एरिया से इसका ओरिजिन होता है, ठीक है। ओरिजिन होने के बाद इसी से ओरिजिन होता है और ऊपर जाके ख़त्म हो जाता है, रू-, रूफ में जाके, मतलब जीभ का जो ऊपर वाला एरिया है इधर में जाके ख़त्म हो जाता है। तो ये मसल भी कुछ खास काम नहीं करता है। तो जीभ खत्म होने के बाद हम बात करेंगे सॉफ्ट पैलेट के बारे में। ये जो हमारे मुंह का ऊपर वाला हिस्सा है, ये फॉर्म होता है आपका मैक्सिला का नीचे वाला हिस्सा, मतलब मैक्सिला एक हड्डी है, इसका नीचे वाला भी हड्डी है, टफ है। तो अगर ये टफ है इसका मतलब हार्ड पैलेट, ठीक है, बहुत टफ है हार्ड। ऊपर वाला एरिया, मुंह के ऊपर वाला एरिया, छत को हम कहते हैं पैलेट, ठीक है।
अब हार्ड पैलेट के पीछे में क्या होता है, कुछ कुछ मसल, कुछ कुछ सॉफ्ट टिश्यू लग जाते हैं जिसको हम कहते हैं सॉफ्ट पैलेट। तो सॉफ्ट पैलेट में रहने वाला पहला मसल आता है आपका टेंसर वेली पैलाटिनी, ठीक है। टेंसर ये क्या होता है, इसका ओरिजिन होता है आपका ये जो हमारा स्फेनॉइड बोन है अंदर में, एकदम अंदर में जो स्फेनॉइड बोन है, स्फेनॉइड बोन का एक पार्ट होता है जिसको हम कहते हैं medial pterygoid plate, lateral pterygoid plate. अब मीडियल साइड में जो टेरिगोइड प्लेट है, इस टेरिगोइड प्लेट से ओरिजिन होता है आपका tensor veli palatini muscle. Insertion कहाँ पर होता है, ये इंजर्शन होता है ये जो आपका पैलेटल एपोन्यूरोसिस है, मतलब पैलेट के अंदर कुछ एपोन्यूरोसिस होता है, ये सब हम बाद में बात करेंगे फेरिंग्स चैप्टर में। तो इधर में आपका इंजर्शन हो जाता है। काम क्या करता है, ज़्यादा खास कुछ काम नहीं करता है। जब हम खाना खाते हैं मतलब स्वालो करते हैं खाने को, जब हम इसे गले के अंदर उतारते हैं, ठीक है, ठूसते हैं, उसी टाइम ये मसल थोड़ा काम करता है, कॉन्स्ट्रिक्शन मतलब छोटा बड़ा होके काम। और एक और मसल आता है आपका palatopharyngeus. palatopharyngeus अब नाम से ही पता चलता है, पैलेट, सॉफ्ट पैलेट से ओरिजिन होगा और फेरिंग्स में जाके ख़त्म होगा, ठीक है। काम क्या करता है, फेरिंग्स को ऊपर की तरफ लाता है, ठीक है, खींच के ऊपर की तरफ लाता है, ब्रीदिंग में मदद करता है, बस और कुछ नहीं, ठीक है। तो अब हम चलते हैं गले के, आ मुंह खत्म हो गया, जीभ पैलेट खत्म हो गया, अब हम चलते हैं गले में। गले में आते हैं आपका फेरिंग्स, लेरिंग्स, ठीक है। नाकों का पीछे वाला हिस्सा और मुंह का पीछे वाला हिस्सा हम कहते हैं फेरिंग्स, ठीक है, और उसके नीचे वाले हिस्से को हम कहते हैं लेरिंग्स, ट्रैकिया तक। अब बात करेंगे डिटेल्स में। एनीवे, फेरिंग्स में आपका मसल क्या क्या आता है, पहले आता है आपका स्टाइलोफेरिंजियस मसल। स्टाइलोफेरिंजियस मतलब नाम से ही पता चलता है, स्टाइलो मतलब स्टाइलोइड प्रोसेस, किसका है, टेम्पोरल बोन का। टेम्पोरल बोन का अंदर में एक स्टाइलोइड प्रोसेस होता है, नोकिला जैसा, कांटा जैसा। तो इधर से ये मसल का ओरिजिन होता है और ख़त्म कहाँ पर होता है, थायराइड कार्टिलेज में जाके ये ख़त्म हो जाता है। स्टाइलोइड प्रोसेस से ओरिजिन हो रहा है और थायराइड कार्टिलेज में जाके ख़त्म हो रहा है। ये फंक्शन क्या करता है, ये कभी-कभी हमारे गले को मतलब फेरिंग्स, लेरिंग्स दोनों को एलिवेट करता है, ऊपर की तरफ खींचते हैं, ठीक है। जब ज़रूरत पड़ता है हम खाना खाने के टाइम, सांस लेने में टाइम। सेल्पिंगोफेरिंजियस मसल क्या होता है, ये मसल आपका ये जो यूस्टेचियन ट्यूब है, मैंने बोला था आपको पीटी ट्यूब या फेरिंगोटिम्पेनिक ट्यूब, ठीक है, जहाँ से आपका टेंसर टिम्पेनी मसल का ओरिजिन हो रहा था, ठीक है। तो <clears throat> ठीक ऐसे ही आपका ये जो सेल्पिंगोफेरिंजियस मसल है, ये मसल का भी ओरिजिन होता है आपका यूस्टेशियन ट्यूब से। ख़त्म कहाँ पर होता है, ये मसल ख़त्म होता है आपका ये जो palatopharyngeus मसल है, ठीक है, पैलेट से जाके फेरिंजियस में, तो palatopharyngeus मसल के पीछे में मतलब थोड़ा पीछे में जाके इस मसल का इंसर्शन होता है। अब ये मसल क्या करता है, नाक को मतलब ये जो नेजोफेरिंग्स है, फेरिंग्स का नाक वाला जो फेरिंग्स है नेजोफेरिंग्स, इसको ऊपर की तरफ उठाते हैं, जैसे ऐसे करके जो हम हवा को अंदर की तरफ ज़बरदस्ती खींचते हैं, ठीक है, जब हवा को हम ज़बरदस्ती अंदर की तरफ खींचते हैं, इस पोजीशन में मदद करता है आपका ये सेल्पिंगोफेरेंजियस मसल, ठीक है। अब आप जो ये फोटो में देख रहे हो इसको हम कहते हैं फेरेंजियल ग्रुप ऑफ मसल। इसमें आता है आपका सुपीरियर, मीडियल, इंफीरियर। इंफीरियर वाला क्या होता है, ये आपका क्रिकोइड और थायराइड कार्टिलेज से ओरिजिन होता है। मीडियल वाला आपका हाइड बोन से ओरिजिन हो रहा है, और ऊपर वाला मतलब सुपीरियर वाला आपका मीडियल टेरिगोइड प्लेट, कुछ कुछ पार्ट आपका टेरिगोमेंडिबुलर रेफी से आ रहा है। तीनों के तीनों कहाँ पे जाके खत्म हो रहा है, तीनों के तीनों आपका फेरेंजियल रेफी में जाके खत्म हो रहा है, और सुपीरियर वाला फेरेंजियल ट्यूबरकल में जाके खत्म होता है। तीनों का काम क्या होता है, तीनों का काम होता है आपका स्वॉलोइंग, ठीक है। तो मसल पार्ट 14 मैं इधर ही ख़त्म कर रहा हूँ। और भी बहुत मसल है आपका गले मतलब लेरिंग्स के अंदर में, फिर आपके थोरैक्स एब्डोमेन के अंदर में, फिर पेल्विक कैविटी के अंदर में, तो बहुत कुछ है आपका। एनीवे, तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो बेल आइकन के साथ। फिर मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक को लेके, तब तक के लिए बाय।